हेलो दोस्तों, welcome to Constance Mind. मैं हूं दीपक और इस वीडियो में एक फिर नए एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपके समक्ष प्रस्तुत हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आप सभी से माफ़ी चाहते हैं उनसे जिन लोगों का रिप्लाई हम नहीं दे पाते हैं, क्योंकि आपके सवाल बहुत ज़्यादा होते हैं। मैं पूरी तरह से प्रयास करता हूं कि हर एक कमेंट्स का रिप्लाई दिया जाए, पर ये पूरी तरह संभव नहीं हो पाता है, तो क्षमा चाहते हैं। अगर आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल हैं तो प्लीज़ आप टेलीग्राम पर ज़रूर जुड़ें, क्योंकि वहाँ पर आप खुद एक दूसरे से डिस्कस कर सकते हैं। और आप जो भी हैं हमारे चैनल पे, यहाँ यूट्यूब पे या फिर टेलीग्राम पे, आपसे भी निवेदन करते हैं कि आप एक दूसरे का कमेंट का रिप्लाई अगर जानते हैं तो खुद दे दिया कीजिए, क्योंकि इससे आप लोगों का ही थोड़ा हेल्प होगा और एक दूसरे की हेल्प करने तो अच्छी बात है ना। तो हमारे लिए अकेले सभी का रिप्लाई देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, आप लोग समझते होंगे। तो आप एक दूसरे का रिप्लाई खुद ही कर सकते हैं, जैसे कि एक यूनिटी हो जाती है। भाई पीएचडी के फॉर्म है, आप भी पीएचडी, वो भी पीएचडी, तो जो पूछ रहे हैं आप विनम्रतापूर्वक जवाब दिया कीजिए। ऐसा नहीं, मैं बहुत लोगों का कमेंट देखा हूँ कि कोई अगर थोड़ा सा लो पूछ रहा है ऐसा क्वेश्चन जो कि बहुत नॉर्मल है, तो जानते जो रहते हैं वो ऐसे रिप्लाई देते हैं कि जैसे मतलब बहुत गुस्से में। तो यार प्लीज़ ऐसा ना करें, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो अगर हम आपको अगर ऐसे रिप्लाई करेंगे तो अब तो आप हमारे चैनल से भाग जाएंगे ना। तो ऐसा बिल्कुल ना करें। बहुत विनम्रतापूर्वक हम हम भी जवाब देते हैं। अगर आपसे निवेदन है कि आप भी ऐसा करें, और कहीं कोई त्रुटि होती है तो प्लीज़ सजेस्ट किया करें। आप सभी जहाँ तक हमसे बड़े हैं और उम्मीद है आपसे, तो आप कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ बात नहीं करेंगे इस पर। वैसे भी अभी जो कल की वीडियो पड़ी है उस पर लगभग सिक्स ऑनगोइंग एप्लीकेशन चल रहे हैं, तो जो भी एप्लीकेशन करना चाहते हैं उस वीडियो को आप ज़रूर देखें। और जो इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट हैं आईटी फील्ड्स के, उनके लिए भी कुछ दिन पहले जो है एक वीडियो आई थी, लगभग फाइव एप्लीकेशन फॉर्म्स जो हैं ऑनगोइंग, तो आप उसको भी देखें। उसमें मार्च तक एप्लीकेशन की लास्ट डेट है। कुछ लोग पूछ रहे थे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वगैरह वगैरह से। ये फॉर्म जो है इस पर अगर हम बात करें तो ये झारखंड यूनिवर्सिटी से फॉर्म है और इसकी जो लास्ट डेट है दस फरवरी है, उनतीस जनवरी से शुरू हुआ है, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अपना प्यार ज़रूर दें, और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है हमारी तरफ से कि आप जो अभी नया चैनल हमारा बना है आप लोगों के सहयोग से और आप ही लोगों के कहने से, तो आप उसको भी अपना प्यार दें, जिससे कि आगे चल के उस पर भी अच्छे कंटेंट लाए जा सकें, ठीक है। तो सबसे पहले सीट की बात करना ज़रूरी होता है, तो सीट की ही बात करेंगे।
क्योंकि सीटें देखते हैं यहाँ पे तो बॉटनी में 25, जूलॉजी में 23, केमिस्ट्री में 11, मैथमेटिक्स में 10, फिजिक्स में 22, साइकोलॉजी में 35, फिलोसॉफी में 55 सीटें, हिंदी में 43, पॉलिटिकल साइंस में 35, संस्कृत में 21, हिस्ट्री में 10, इंग्लिश में 28 और इकोनॉमिक्स में 59, सोशियोलॉजी में 18 एंड कॉमर्स में 3 एंड यहाँ पर एक है संताली अंडर मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच है तो 8 सीटें, टोटल 406 सीटें हैं। नोट में लिखा है कि geology, geography, Bengali, Urdu, there is no vacant seat for PhD। ठीक है, तो सब अब सीटों की डिटेल हो गई। अब बात आती है आवेदन कैसे करना है, फीस, लास्ट डेट वगैरह, तो उसको देखते हैं। अब सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल रही हैं। तो ये एप्लीकेशन इनवाइट किया गया है पीएचडी प्रोग्राम सेशन 22-23 के लिए 29 जनवरी से। और यहाँ पर need to download and fill the application form, यहाँ पर एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेगा और उसको आपको क्या करना है, फिल करना है। फिल करके आपको पेमेंट का लिंक साइट पे मिलेगा, पेमेंट आपको यहाँ पे करना है। और जो एप्लीकेशन आप फिल करेंगे फॉर्म को, उसको इस ईमेल आईडी पे, दिए गए ईमेल आईडी पे आपको सेंड करना है। ठीक है ना। तो ये इस तरह से आपका फॉर्म फिलअप का प्रोसेस है। और कब तक, 10 फरवरी 2022 इसकी लास्ट डेट है। नेसेसरी इन्फॉर्मेशन देख लीजिए, यूजीसी रेगुलेशन के अकॉर्डिंग हो रहा है। पेट का आयोजन होगा, पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट। एलिजिबिलिटी क्या है, candidate for admission to the PhD program shall have a master degree with at least 55% of marks. ठीक है, रिलैक्सेशन 5% यहाँ सब कुछ आप देख रहे हैं, वो बताने की जरूरत नहीं है, मैं फालतू क्या पढ़ूँ। कैंडिडेट जो भी UGC, CSIR, JRF, NET, SLET, GATE हैं, ये सभी क्या होंगे, एग्जेम्प्ट होंगे एंट्रेंस एग्जाम से, सीधा सीधा कोई भी। और यहाँ पे कह रहा है but each need to fill the application form, application सभी को फिल करना है। ठीक है, total number of vacant seat different sub subject में मैंने बता दिया। Eligible candidate will have to appear PhD entrance test PET. List of candidate eligible for PhD entrance test will be displayed on the university website within 10 working days. ठीक है, और पेट जो है वो रिटन टेस्ट उसका किस तरह से होगा, तो ये 100 मार्क्स का होगा। क्वेश्चन एंट्रेंस टेस्ट के जो M A, M S C, M com के सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे, सिलेबस भी आपको नीचे मिलेगा। और क्या कह रहा है यहाँ पे, यहाँ पे कहा जा रहा है कि the entrance test will be offline mode, the duration 230 hours, ढाई घंटे का। It will consist 50% marks question of research methodology and remaining 50% core subjects. ये सब यूजीसी की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ही होता है। ठीक है, यहाँ पर क्वालिफाइंग मार्क्स है 45% जनरल कैटेगरी के लिए, बाकी 40-35% मार्क्स है, तो आसानी से आप क्वालिफाई भी कर लेंगे। एप्लीकेशन फ़ीस थोड़ा ज़्यादा है, अगर आप एफर्ट कर पाते हैं तो सीट भी ज़्यादा है, फॉर्म फिल कर सकते हैं। ठीक है, सारी डिटेल आपको पता हो गई। तो यहाँ पे fee must be paid through SBI online payment, तो ये बता रहे हैं थोड़ा सा, इसको देख सकते हैं आप। अब नीचे आप देखिए फॉर्म है, application form for PhD to the entrance by name in block letter, इस तरह से आपको फॉर्म फिल करना है। आप इसको तो देख ही लीजिए, इसी तरह से आपको ये फॉर्म फिल करना है, नहीं तो आप इसको डाउनलोड करके करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कहाँ से आप आएंगे, तो साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपको इस साइट पे आ जाना है, यहीं से वैकेंसी सीट देख लीजिए, क्वेश्चन पैटर्न वगैरह किस तरह से पैटर्न रहेगा, नेसेसरी इन्फॉर्मेशन बता दी, एप्लीकेशन फॉर्म, नीचे सिलेबस वगैरह भी अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो प्लीज़ कर लीजिएगा, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन अब बचता है तो आप ज़रूर हमसे पूछेंगे, ठीक है। और चैनल को अगर नहीं सब्सक्राइब किए हो तो यार प्लीज़ कर लो, काम की चीज़ें तो मिलती ही रहती हैं। तो ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।